मद्ध प्रदेश में COVID-19 के महामारी की रोक्ताम के लिए राज सरकार द्वारा लिये गए निर्णाय प्रदेश में कंटेंटमेंट जोड़ को छोड़ कर किसी भी जिले या सहर में छेतर में लोगड़ान नहीं लगाया जाएगा अंतराजी एवं अंतर जिला परिवेन सतत एवं निर्वादा रूप से चलेगा अधिक संक्रमन के निम्न जुलो में कल 21 नमंबर से आगामी आदेश तक प्रतेक रादरी 10 बजे से प्राता 6 बजे तक दुकाने बेफसायक प्रतस्टान बंद रहेंगे एवं नागरिक अती आ अबागवन एवं ट्रकों के परिवेन पर कोई रोक नहीं है कक्चा एक से लेके आठ तक के समास्ते स्कूल 31 दिसंबर तक बंद रहेंगे कक्चा 9 से बारवी की स्कूल चात्र एवं चात्राएं कॉलेज के चात्र चात्राएं बिभाग द्वारा जारी दिसान अरदेश के इसकूल कॉलेज आजा सकेंगे यह नरणाय मद्द प्रदेश आसन द्वारा लिए गए प्रदेश के कई राज्यों में कोरोना फिर से तेरी से फैल रहा है अपने प्रदेश के कुछ जिलों में इस सब्तार पेजी से पोजेटिब केसेस की संख्या बढ़ी है याद रखिए अगरी त्रण्प साथान ना होए तो कोरोना हम सब को संकत में डाल देगा और जिले मेरी आपसे अपील है प्रार्द ना है कोरोना से बचने के लिए मोबट फेस मास्क लगाए सुरक्ष दूरी बना के रखे बाजार में भीड़ना होने दें दुकान दार भी इसका धान रखे बार बार साथुन से हाथ धोते रहे साब्धानी में ही सुरक्षा है प्रदेश के पांच जिलों में पिछले सब्कार है तेजी से पॉजेटिब केस बढ़े हैं भुपाल इंदोर ग्वाईया रतलाम विदी साथ यह कोरुना तेजी से बढ़ा है इसके फैसला किया है कि 21 नमबर की रात दस बजे से सबेरे छे बजे तक रात री कालीन कर्फ्यू इन सेहरों में लगाया जाएगा रात के दस बजे से लेकर प्रात अच्छे बजे तक जब तक कोरुना के केसिस कम नहीं होती एक कर्फ्यू जारी रहेगा इस कर्फ्य के दौरान माल वहाग ट्रक की आवाजाहिद जारी रहेगे फैक्ट्रीज में काम करने वाले बरकर्स फैक्ट्रियों में जा सकेंगे हम नहीं यह भी तैकिया है कच्छा एक से लेके आठ टक के इस्कूल बंद रहेंगे नौ से लेके बारवी तक के विधार थी विभाग के निर्देशों के अंसार केवल गाइडेंस के लिए इस्कूल में जा सकेंगे कालेज की बंद रहेंगे कि वर बारकर्सन के लिए छात्र महाँ जा पाईए हमने प्रदेश के सभी ये लोगे 21 नमबर को क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप की बैठक आयुजित करने का फैसला किया है जिले के कलेक्टर इन बैठकों को आयुजित करेंगे और क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप आने वाले समय में बिवाह में या अन्य सामाजिक भार में कारिकमों में कितनी संख्या सहर में रहेगी कोरुना के संक्रमन की स्थिति को देखते हुए फैसला करेंगे हम ये भी फैसला क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप पर छोड़ रहे हैं कि यदि कहीं किसी मोहले या कालोनी में केजी से कोरुना का संक्रमन फैलता है तो वो मोहला या कालोनी कंटेंग्मेंट जॉन डिक्लेयर किया जा सकेगा और वहां से फिर आना जाना नहीं हो सकेगा सरकार अपने तरफ से हर संभ़ प्रयाश करेगी मैं अपने प्रिय बेहनों और भाईयों से बेटे बेटियों से यह अपील करता हूं प्रार्जना करता हूं अपने लिए अपने प्रदेश के लिए अपनों के लिए अपने देश के लिए कोरुना की हर गाइडलाइन अपालन करें साब धान रहे, सुरक्षित रहे, बहुत बहुत धन्यवाद